दोस्तों, अगर आप भी टीम इंडिया को एक बेहतरीन टीम मानते हैं तो हमारे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों Surya kumar yadav और kl rahul ने जिताया टीम इंडिया को हारा हुआ बड़ा मुकाबला और टीम इंडिया बनी वनडे क्रिकेट में अब दुनिया की नंबर वन टीम। जी हाँ दोस्तों, बताएँगे आज के बड़े मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो, कैसे टीम इंडिया के बल्लेबाजों ने कमबैक कर कर ऑस्ट्रेलिया गेंदबाजों को पूरी तरह से धूल चटाकर पहला वनडे मुकाबला अपने नाम किया। तो वहीं पहले कैसे भारतीय गेंदबाजों के आगे कंगारू हुए पूरी तरह से डैश मैच और टीम इंडिया ने पहला वनडे मुकाबला जीतकर रचा इतिहास और दुनिया की बनी नंबर वन टीम। तो बताएँगा पूरा हाईलाइट वीडियो, आप इस वीडियो को बिल्कुल मिस मत कीजिए, वीडियो देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए। दोस्तों, इस वनडे मुकाबले में टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। डेविड वार्नर और मिशेल मार्श ऑस्ट्रेलिया की ओर से ओपनिंग करने आए, जब मिशेल मार्श को चौथी गेंद पर मोहम्मद शमी ने आउट कर टीम इंडिया को पहली सफलता दिलाई। उसके बाद में स्टीव स्मिथ और डेविड वार्नर के बीच काफी शानदार पार्टनरशिप देखी गई। डेविड वार्नर अपना अर्धशतक पूरा कर चुके थे। उसके बाद में रविंद्र जडेजा ने इस साझेदारी को तोड़ा और टीम इंडिया को दूसरी सफलता दिलाई। तो वहीं अगले ओवर में मोहम्मद शमी ने स्टीव स्मिथ को क्लीन बोल्ड कर दिया। देखते देखते ऑस्ट्रेलिया के एक के बाद एक बल्लेबाज पूरी तरह से डैशमैच होते हुए नजर आए थे, लेकिन मार्कस स्टोनिस और जोश इंग्लिस ने ऑस्ट्रेलिया पारी को संभाला और इन दोनों ने सम्मानजनक पारी खेली और ऑस्ट्रेलिया पूरी ऑल आउट होती हुई नजर आई। जवाब में ऑस्ट्रेलिया ने टीम इंडिया को दो सौ सतहत्तर रन का टारगेट दे दिया। जवाब में टीम इंडिया ने भी काफी शानदार शुरुआत की। टीम इंडिया की ओर से ऋतुराज गायकवाड़ और Shubhman gill बल्लेबाजी करने आए और इन दोनों ने टीम इंडिया को काफी शानदार शुरुआत की। जब तीसरे ओवर में Shubhman gill ने जो है सीन एबॉट की गेंद पर काफी शानदार छक्का जड़ दिया और टीम इंडिया के लिए काफी शानदार शुरुआत की और इन दोनों ने अपना अर्धशतक जड़ाकर सौ से ज्यादा रन की पार्टनरशिप की और टीम इंडिया के लिए एक नया रिकॉर्ड घोषित कर दिया। जब ऋतुराज गायकवाड़ ने इकहत्तर रन की काफी शानदार पारी खेली तो वहीं Shubhman gill ने चौहत्तर रन की पारी खेली, लेकिन टीम इंडिया के चार विकेट जल्दी गिर चुके थे। जब श्रेयस अय्यर रन आउट हो चुके थे तो उसके बाद में बल्लेबाजी करने आए ईशान किशन भी आउट हो चुके थे। टीम इंडिया बुरी तरह से इस बड़े मुकाबले में फंस चुका था, लेकिन kl rahul और Surya kumar yadav ने टीम इंडिया की पारी को संभाला और इन दोनों के बीच काफी शानदार पार्टनरशिप देखी गई। जब kl rahul ने काफी शानदार शॉट लगाए तो वही Surya kumar yadav ने अग्रेसिव अंदाज में टीम इंडिया की पारी को संभाला। देखते देखते इन दोनों ने अपना काफी शानदार अर्धशतक पूरा कर लिया। हालाँकि Surya kumar yadav जो है आउट हो चुके थे, जब पचास रन की काफी शानदार पारी खेलकर आउट हो चुके थे, लेकिन बाद में रविंद्र जडेजा साथ देने आए kl rahul का और जवाब में टीम इंडिया ने पांच विकेट से इस बड़े मुकाबले को जीतकर सीरीज में एक जीरो से अजय बढ़त बना ली है। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।